pyaj ke pakode तो आपने बहुत बार खाए होंगे। आज लेकर आई हूँ एकदम यूनिक अनोखी प्याज के पकोड़े की रेसिपी जो आपने कभी नहीं खाए होंगे। देखने में बहुत लाजवाब है, खाने में उससे भी कहीं ज़्यादा टेस्टी है क्योंकि बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हैं। आइए देखते हैं इन्हें कैसे बनाते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे मैंने ले ली है चार बड़े साइज़ की pyaj. जितनी बड़ी होगी उतना Pakora आपका देखने में सुंदर लगेगा। तो यहाँ पे मैंने फ़िलहाल मीडियम साइज़ की है, चार pyaj ले ली है। इस तरह से इसे छील लिया है। अब इसका कटिंग करने का तरीका मैं आपको दिखाती हूँ। इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। अब चाकू लेंगे और इसे काटना कैसे, इस तरह से काटना है जैसे मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रही हूँ। पूरा नीचे तक कट नहीं करना, नीचे का पोर्शन जुड़ा हुआ होना चाहिए। इस तरह से काटते जाइए। यहाँ पे प्लस की तरह मैंने इसे काट लिया है, फिर बीच में से काटेंगे इसे, यानी कि फ्लावर की शेप देनी है। जितनी जितनी पतली लेयर्स होंगे ना उतना ये खिल के नज़र आएगा, उतना ये देखने में अच्छा लगता है। तो इस तरह से काटते जाइए हर बार बीच में से। बहुत पतली पतली इसकी पंखुड़ियाँ होनी चाहिए, ज़्यादा चौड़ाई ना हो, देखने में तभी ज़्यादा सुंदर लगता है। यहाँ पे देखिए मैंने हर तरफ से इसे काट लिया है, पीछे की तरफ से ये जुड़ा हुआ है, पीछे से नहीं काटा है। तो यहाँ पे देखिए मैंने बहुत पतली पतली काटी है जिससे कि पूरा अच्छे से खुल जाए। ये देखिए फूल की तरह ये खुल जाएगा। इस तरह से आपको pyaj की कटिंग करनी है। सेम इसी तरीके से मैं सारे pyaj काट लूँगी। यहाँ पे मैंने सिर्फ चार pyaj का इस्तेमाल किया, आपको जितना बनाना है आप उसके हिसाब से ले सकते हैं। अगर छोटी है तो छोटा बनेगा, बड़े साइज़ का है तो और देखने में सुंदर लगता है। तो यहाँ पे चारों pyaj मैंने इस तरह से ये देखिए काट ली है, ये फूल की तरह नज़र आने लगा है। तो यहाँ पे मैंने सभी pyaj की कटिंग कर ली है, इसे साइड में रखते हैं। अब इसके लिए बैटर तैयार करेंगे। तो मैंने जैसे कहा यहाँ पे बेसन का इस्तेमाल नहीं होगा। मैंने आधा कप मैदा लिया है। साथ ही मैं यहाँ पे डालूंगी एक चौथाई कप कॉर्नफ्लोर या फिर अरारोट, दोनों में से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे जो हमारे पकौड़े हैं वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनने वाले हैं। इतने क्रिस्पी कि बेसन से वो कभी नहीं बनेंगे इतने ज़्यादा क्रिस्पी। अब इसके अंदर डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, साथ ही इसके अंदर डालूंगी मैं लाल मिर्च। आप चाहे तो इसमें हल्की सी देगी मिर्च भी डाल सकते हैं, उससे बहुत ही अच्छा कलर आता है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच गरम मसाला, साथ ही इसमें डालूंगी दो चम्मच चाट मसाला। चाट मसाला से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। चाट मसाला नहीं है तो आप अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक आपको बहुत ध्यान से ऐड करना है क्योंकि चाट मसाला में ऑलरेडी नमक होता है, तो हम नमक थोड़ा कम यहाँ पे यूज़ करेंगे। अब इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे, एक साथ ज़्यादा आपको पानी नहीं डालना है। मैंने यहाँ पे कप से ही पानी डाला है ताकि आपको मेजरमेंट बता सकूँ। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें ऐड करते जाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्प्स वगैरह ना रहें।
एक साथ अगर पानी डाल देंगे तो लम्स बन जाएंगे, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालें और अच्छे से फेंटें। अगर आपके पास हैंड विस्क नहीं है तो आप यहाँ पे हाथ से फेंट सकते हैं, चम्मच से मत फेंटिएगा, चम्मच से हमेशा लम्प्स रह जाते हैं। हाथ से जब हम फेंटते हैं तो काफ़ी स्मूथ बैटर बनता है। तो यहाँ पे हमें मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर बनाना है, बहुत ज़्यादा पतला भी ना हो और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी ना हो। मैं इसकी कंसिस्टेंसी अभी आपको दिखाती हूँ किस तरह से आपको पता चलेगा कि आपका बैटर परफेक्ट। यहाँ पर दो चम्मच के करीब पानी बच गया था एक कप में से, और मैं बैटर की कंसिस्टेंसी दिखाऊं तो जब चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ तो चम्मच अच्छे से कोट हो रहा है। कितना भी मैं इसे इस तरह से करूँ तो ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं है। और एक लाइन मैंने डाली तो वो लाइन मिलनी नहीं चाहिए आपस में, इस तरह से चम्मच को पूरा ये कोट कर ले, इतना होना चाहिए बैटर आपका। अब क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने लिया है ब्रेड, ये बची हुई ब्रेड है, फ्रिज में अक्सर हमारी ब्रेड बच जाती है तो मैं उसे यूज़ करती हूँ ब्रेड क्रम बनाने के लिए। बहुत अच्छे ब्रेड क्रम बनते हैं इससे। तो आज मैं फ्रेश ब्रेड क्रम बना के इस्तेमाल करने वाली हूँ। अगर आपको स्टोर करना है तो इसे आप ब्रेड क्रम बना के धूप में रख दीजिए ताकि इसका मॉइस्चर निकल जाए, फिर आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में इसे फ्रिज में रख के स्टोर कर सकते हैं। बट क्योंकि आज हम फ्रेश बना रहे हैं तो इसे फ्रेश ही यूज़ करेंगे। सारे ब्रेड के टुकड़े करके मैंने मिक्सी के जार में इसे पीस लिया है और ये हमारे फ्रेश ब्रेड क्रम तैयार हो गए हैं। तो इस तरह से आप ब्रेड क्रम बना सकते हैं। अगर आपके पास धूप, आपके वहाँ पे धूप नहीं आती तो इसे कढ़ाई में हल्का सा सेक लीजिए ताकि इसका मॉइस्चर निकल जाए, फिर आप इसे स्टोर करके रख लीजिए। ये थी आज की टिप जो कि बहुत ही हेल्पफुल हो सकती है आपके लिए। अब क्या करेंगे, जो प्याज था उसे हम इस तरह से बैटर में डालेंगे और इसे हमें इस बैटर से कोट करना है अच्छे से, ताकि जितनी भी इसकी लेयर्स हैं सबके अंदर ये बैटर चला जाए। और जब इससे हम ये पकौड़े बनाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी लगते हैं, देखने में बहुत सुंदर लगते हैं और किसी को सर्व करेंगे वो भी सोचेगा कि यार कुछ यूनिक आइटम लग रही है, उसे भी खाने में बहुत मज़ा आएगा। तो इस तरह से अच्छे से इसे कोट कर लेना है बैटर से। उसके बाद हम इसे निकालेंगे, जो एक्स्ट्रा बैटर है वो हम थोड़ा सा निकाल देंगे इसमें से। ये देखिए जो एक्स्ट्रा बैटर होगा वो खुद ही निकल जाएगा। तो इस तरह से एक मिनट के लिए रोक लीजिए। उसके बाद हमें क्या करना है, इसे हमें डिप करना है ब्रेड क्रम में। इस तरह से डालेंगे और ब्रेड क्रम से इसे अच्छे से कोट कर देंगे, क्योंकि ये गीला है, ब्रेड क्रम आराम से चिपक जाएंगे, आसानी से चिपक जाएंगे, अंदर तक हम ब्रेड क्रम को डाल देंगे। जब इस तरीके से हम पकौड़े बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं और बेसन का जब हम यूज़ करते क्रिस्पी नहीं बनते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से सारे जो प्याज हैं उन्हें आपको इस तरह से कोट कर लेना है बैटर में डाल के, और उसके बाद इस तरह से ब्रेड क्रम में लपेट लेना। आप चाहे तो इसमें दो लेयर भी कर सकते हैं, ये और भी ज़्यादा बढ़िया बनेंगे। मैंने यहाँ पे एक ही लेयर किया और उसके बाद गरम-गरम तेल में इन्हें हमें फ्राई करना है। तेल आपका बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम गर्म तेल में इसे हमें फ्राई करना है। तेज़ गर्म में करेंगे तो इसका कलर बहुत जल्दी चेंज हो जाएगा और ये अंदर से नहीं पकेगा।
मीडियम गरम तेल में इस तरह से इसे पकाइए जब तक इसका कलर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अच्छे से इस तरह से एक ही साइड से पकाना है, तेल अच्छे से कढ़ाई में भरा हुआ होना चाहिए ताकि ये पूरा ऊपर तक पक जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आ गया है, देखने में बहुत सुंदर लग रहे हैं और बहुत ज़्यादा ये क्रिस्पी हो गए हैं। जब इन्हें आप पकड़ेंगे ना, आपको हाथ से छूने से पता चल जाएगा ये कितने क्रिस्पी हो गए हैं। ये देखिए कितना सुंदर फ्लावर लग रहा है देखने में। तो इस तरह से जितने बड़े साइज़ के आप प्याज लेंगे ना, उतनी अच्छी शेप आती है। तो यहाँ पे दो मैंने फ्राई कर लिए हैं, अब बाकी के दो हैं वो भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो तेल का टेम्परेचर का ध्यान रखिएगा, बहुत हल्का गर्म भी नहीं होना चाहिए, बहुत तेज़ भी नहीं होना चाहिए। मीडियम पे गैस रखिए, मीडियम हाई फ्लेम पे आपको इस तरह से इन प्याज के पकौड़ों को फ्राई करना है। ये देखिए कितने लाजवाब लग रहे हैं, देखने में बिल्कुल यूनिक लगते हैं, किसी को भी खिलाएंगे उसको बहुत मज़ा आएगा। तो यहाँ पे हमारे पकौड़े तैयार हो गए। चलिए इन्हें सर्व कर लेते हैं, इन्हें आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। इन्हें मैंने टिश्यू पेपर पे निकाला है ताकि जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो सारा टिश्यू पेपर अब्जॉर्ब कर ले। और ये देखिए कितने मज़ेदार हमारे बिना बेसन के प्याज के पकौड़े रेडी है। एकदम देखने में बहुत सुंदर लगते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है। ये देखिए एक एक लेयर अंदर तक बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है क्योंकि तेल अंदर तक चला जाता है और जो बैटर हमने लगाया है और जो ब्रेड क्रम्ब लगाया है उसकी वजह से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। तो चलिए इन्हें अब मैं खा के ट्राई करती हूँ और बताती हूँ आपको कैसे लगे। तो चलिए इसे मैंने केचप और ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया और बहुत ही मज़ेदार लग रहे हैं, एकदम यूनिक टेस्ट है। बेसन के जो पकौड़े खाते हैं उससे बिल्कुल हटकर है। एक बार ज़रूर ट्राई करिए ये रेसिपी और लिख के बताइए कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ।